सब्सक्राइब करें चर्दिकला टाइम कीवी को और लेटर स्ट अपडेट पाने के लिए प्रेस करें बेल आइकन को किसे दी कल्यान करनी हुंदी है ते पाही मर्दाना जीनों पोख लग जन दी है ते लग जन दी है ते पाही मर्दाना जीनों पोख लग गी है ते सा संग जी पोख दे दुख करके पाही मर्दाना जी कहन देने महरा सचे पाशा होन में आप जीदे नाल नहीं रहना करांगा क् आप जी दे नाल रहना बड़ा उखा ओदामी सासंगत जी महराज केंदेन गुरु पीरा की चाकरी महा करडी सुखसार गुरु दे नाल रहना उना दी सेवा करनी बहुत करडी है बहुत करडी पर है सुखानों देनवाली कोई सासंगत जी विरले विरले होंदेने, जीडियों काड़ कड़ देने, इस करके जो गुर्नानक देव जी महराजी दे उदासियं वेच जो भी उंकड़ा हुंदियाने रस्ते दे वेच ओपाही मर्दाना जी चलनी साकदे ओवेह करके वार वार के रहेने महराज सानू जान दी आगया कुड़ ऐसी वापस मुड़ना ए तो गुरुनाने कदेव जी महराजी केंदने मरदानिया जे जाना इत जा पर अगे बलावाने जंगल जे वेखला केंदने महराज मैत जाना है जिरी गुरुदी सेवा हुन दिये न साह संग जी महराज केंदे ने आग्या सम नहीं साहिब सेवा गुरुदी आग्या ते चलना है सब तो बड़ी सेवा है सार्या सेवावा विच्चों महान सेवा ते गुरुदी दर ते परवान होन वाली ओही सेवा है जिरी गुरु दी आग्या नू मनना है ते साथ संग जी आग्या तो ओल्ट पाहे मरदाना जी चल गए ने अगे कोडा राक्षस जो साथ संग जी पिछले जनम दा ब्रह्मन सी अपने गुरु दी अदूली गुरु दे सतकार विछ ना ख़ड़न होन करके साथ संग जी इस तरह दी हालत होई सी गुरु वल्लों शुराप प्रापत होया सी क्योंके सिख दा फर्ज साबतो पहला इही है जिन पहे अदब न बानी तहरा जान हो सो सिख नहीं हमारा जिड़ा अपने गुरु दा सतकार नी करदा आदर नी करदा गुरु हर राय साब महराज केंदेने साड़ा सिख नी काओ गज की आखोसा तनाम स्रीवा है गुरु दा सिख ओ ही है जिड़ा गुरु दा सतकार करे जिते साधिया ध्यात्मिक गुरु ने तनसाद गुरु स्री गुरु गुरंद साहिब महराजी जदो गुरु अरजन देव जी महराज जुने पुछिया महराज कोठा साहिब विखे पलंगे दे उत्ते तान गुरु गुरंद साहिब महराजी दा सुखासन है ते आप जीदावी मंजा नाल विशा दिये गुरु गरन साहब महराजी दे बराबर आप जीदावी मंजाई थे डा दिये तांगुर अरजन देव जी महराजी ने कहा मोरे सरूबते याते हैं दीरग साहिब जान अदाइब कैहो किन्दे सिखो साढ़े सरीर नालो तांगुरु गरन साहब महराजी बहुता वड़े ने गज की आखो सतनाम असी गुरु गरन साहब महराजी दे बराबर नी बैठ सकते साढ़े ची हिम्मत नी ये ने किन्दे इद्दा करो सिरी गुरु गरन साहब महराजी दे मन्जे हेट चिट्टी चादर विशाओ असी उत्थे पमागे आजवी गुर अरजन देव जी महराजी दी याद वेच कोठा साहिब स्रियकाल तक साहिब विखे जित्थे स्रिगुरु गुरन साहिब महराजी दा पावन पवितर सुखासन अस्थान है उत्याजवी साहसंगजी चिट्टी चादर विशाओ जान दी है जित्थे असी अपने सद्गुरांदा आदर सतकार करना है उत्थे वड़े वड़े आरांदा भी आदर सतकार करना है जिड़े बुजरुग ने करांदे विच माता पिता ने सास ने सौरे ने पिता ने वड़ा प्रहाए स्कूल दे विच टीचर ने उनादा भी सासंग जी मान सतकार बहुत जरूरी है इस साखी तो इही सानों से क्या मिल दी है कि गुरुदे सिख ने वड़ा दसतकार करना है झाल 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 गुर्णानक देव जी महराजी अगे रखना किते हना गुर्णानक देव जी महराजी देशन मुख रखना किते हनु मरदाने को दे रूरे फिर कोछ जेड़े ने फाल वो पही मरदाना जीनु देना किते क्योंकि उनानु डाड़ी पोख लगी सी कोज जेड़े फाल ने मैं आप अपने वास्ते पाही बाला जी कहन देने मैं वखर कड लए हना अचे मधूर जिन साद न थोरी बहुता स्वाद ले स्वाद न थोरे कहन तो पाव थोड़ा स्वाद नहीं सी उना दा बहुता स्वाद ले जिड़े सासंग जी फाल सन ओ मैं शकेहन फाल जे हुते आगे सुकदाई फिर जीड़े सासंग जी कुझ बजे सन गुर्णानक देवजी महरा जीदे सन मुख पाई सन फाल सो उचाए दिये राख सताई ओ सासंग जी ले करके कौड राक्षस देताई देना किते हना जब कोडे किये मुख मैं पावना जदो सासंग जी कौड राक्षस दे ओ जीड़े फाल गुर्णानक देवजी महरा जीदे सन मुख रखे सन ओ ले करके जदो मुख पाई हना ताथ छेन करी देप लटावना छेती दे नाल जीड़े राक्षस वाला सरीर सीनों बदल करके मनुखा वरगा हो गया सुरस रूप हब ऊस्त ठ्थानी देवता वाला सरूप हो गया सासंग जी गजगे आखोस तनाम स्रीवाई जीड़ी बिर्ती है ना राक्षस वाली ओ वी सासंग जी गुरूदा सासंग जी पोजन शक करके पोग लग गया होया परशाद शक करके बेरती जेड़ी है न सासंग जी बंदे दी बदल जान दी है ते परताख रूप वीच जाड़े राक्षा सा वरके सान उनानो वे गुरुनानक देव जी महराजी ने सासंग जी देवते वरके बना दिते हना नमो नमो करता चों खानी गुर्णानक देव जी महराज नो वार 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 नमस्कार करदा है कौड़ा रक्षस निर्गुन सर्गुन तोर सरूपा गुर्णानक देव जी महराज निर्गुन भी आप जी दा ही सरूप है ते सर्गुन भी आप जी दा ही सरूप है गर्णानक देव जी महराजी निरंकार भी आपने ते सरकुन सुरूप भी आभी हना मन बानी ते पर अनूपा आप जिदा जिदा सुरूप है मन करके कोई पहुँच नहीं सकता बानी करके ओधिसास संग जी व्याख्या नहीं किती जा सकती एस करके हे गुर्णानक देव जी महराजी आप जी मन बानी सरीर करके अगम हो पार ब्रह्म परमे स्वर स्वामी आप जी पार ब्रह्म हो परकिरती तो परे हो परम इश्वर हो सारे देवी देवित्यानालो वड़े इश्वर हो परम इश्वर हो इस करके मैं अपजिनु वार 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 नमस्कार करता है डंडोत बंदन अनिक बार सरबकला समरत डोलन ते राखो प्रभू नानक देकर हथ हे गुर नानक देव जी महराजी तुसे निरंकार हो तन गुर नानक तुही निरंकार तुही निरंकार इस तरह वार वार सासंगत जी गुरुनानक देव जी महराजी दी वडियाई कर रहा है आप जी पगत दे वच्छल हो पगता दी सहायता करन वाले हो ते गरीबान दे रख्या को हो गरीबानो सहायता करन वाले हो जै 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 पुन जन मन रंजन जै हो जै हो जै हो सारे मन दे दुखानो कटन वाले तान गुरुनानक देव जी महराजी आप जी दी जै हो सांत वीरोधन को नित कालक जेरे संत है ना जेरे संता महा पुर्खानो दुख दिन देने शांत आत्मा वाले नो दुख दिन देने उन सारे दुष्टा नो नाश करन वाले हो आप जी तरम सेत जग महपृत पालक तरम रुपी जहाज तरम रुपी सेत आप जी सहायता करन वाले हो तरम दी रख्या करन वाले हो तरम नो संसार दे विच टिकाउन वाले हो इस तरह वार वार सासंग जी कोड़ा राक्षस पगवंत सरूप तहन गुरु नानक देव जी महराजी दे चरना ते में मसकार करदा है वार वार बंदना करदा है हुण जे में साड़ा विरतंतो है कि में मैं एराक्षस जूनी दी विच आया ओ साड़ी जी कहानी है सारा जो विरतंत है आप जी सुनना करो तुम अंतर जामी सब जानो आप जी तांतर जामी हो कटकट के अंतर की जानत पले बुरे की पीर पछानत जर्रे जर्रे जानन वाले हो पर फिर वी आप जी आगया है कि मैं सारा जो पिछला बिरतंत है दसना करदा है तांवी आप जी दी हुकम नो पा करके मैं जो पिछला मेरा बिरतंत है जो कहानी है वो मैं दसना करदा है पिछले सास संग जी जूनी दे विच मेरा जड़ा जनम सी ब्रहमना दे करदा सी ब्रहमन सी में पिछले जनम दे विच पढ़ विद्या मन मान कनेरा विद्या कायते सगों अंदर ही मन्दे विच निमरता उंदी है पामरन करे ना बंदगी करे ना किसे नो सास संगजी पला की जानता है पढ़ पढ़ गड़ी लदी है पढ़ पढ़ पर यह सार पढ़ पढ़ होमे दे विच हंकार दे विच चाल पढ़ पर यह सार कि पंडीमी मांजने ने जिदे करके मन दी विच हंकार ना पैता होवे कहावत है ना जिड़ा हंकार कि अईले ने जिए में आडीजरेगा हंकार ना التलीभ कि अट्रीजरे जयते होवे करें अ कि शेरोवे के शामी फिदे की शेयाइ नाइ होवे विच है कि भी विदे को. इस करके महराज केंदेने मैंनू बहुत हंकार सी कोड़ा राक्षास केंदा पिछले जनम चे बरामन्ड सी मैं ते मैंनू अपने विद्या था बड़ा मान्ड सी हंकार सी कमंड सी एक दिवा समा मैं गुरू तातबेता एक दिगाल है कि मेरे जिड़े गुरू सन बड़े तातबेते सन ब्रह्म ग्यानी महापुरुश सन आवा सहज सुबाब ने केता ते सुते से दही अपनी मौज विच कर दे विच आए मेरे ते मैं थो जिड़ी गल्ती होई न ओ ए होई कि मैं अपने गुरू दा सतकार ने कीता उठ करके मैं अपने गुरू जिड़ाई मेरे गुरू मेरे कर दे विच आए उना दा आउना वेह करके सगों में हंकार दे विच होर बैठा रहा उना दे सतकार दे विच में खड़ा नहीं होया क्योंकि साधसंग जी जदों विध्यार थी पड़ पड़के, पड़ पड़के बहुता पड़ जन्दा है तो अपने गुरू तो भी अगे लंग जन्दा है इननी पड़ाई पड़ जन्दा है पर फिर भी, जिन्ना मरजी गुरू तो अगे लंग जावे गुरू गुरू ही हुन्दा है सिख सिख ही हुन्दा है इस करके जिन्ना मर जी अगे बंदा पढ़ लवे फिर भी गुरू दा सतकार करना वड्यां दा सतकार करना माता पिता दे पैरनू हतलाउना अपने सास्ते सौर्यां दे पैरनों हतलाओना ए सासंग जी गुरू करदी मर्यादाए पैरी पाउना जगवरताया पाई गुर्दास जी केंदे ने इस करके वड्यान दा सतकार करना चाहिदा है कोड़ा रक्षास केंदा महराज हे गुरू नानक देव जी महराज सुते सिद्य मेरे गुरू जी चल करके आए तै मैं उना दा सतकार नहीं कीता केंदे जी मैं सापजडान सासंग जी चुकदानी तौन उधी सिद्य खडी रिंदी है इसी तरह ही मैं तौना कड करके ना मैं सेर चुकाया ते ना ही उना दे आउन ते मैं खड़ा हो करके उना दे सतकार कीता देख अवग्या गुरूरी सिकर कर इस तरांदी अवग्या वेह करके न सासंग जी कदी कदी महराज केंदेने न जलते थल कर थलते कुवा कूपते मेर करावे तर्ती ते आकास चड़ावे पेखारी ते राज करावे राजा ते पेखारी खल मूरख ते पंडित कर बो पंडित ते मुगतारी नारी ते जो पुर्ख करावे पुर्खन ते जो नारी कहो कबीर साधु को प्रीतम तिस मूरत बलेहारी सासंग जी परमात्मा इस तरह दाय कगे कची वड़े वड़े पंड़ता तो वड़े वड़े विद्वाना तो शोटी जी गल्टी करां किने सारे संसार करा देंदा जञाल ह। से यहांil सिरु तए कदी गदी मूरखहा पासो एहो जी गल are देने भेगाजानु दो 타 सी क Penton देने वाल प्रादादा कि भड़ादा वंडा फाल दाल बंडा बंडा बना है यह दे वरका कोई बंडाई नही संसार विच fighter इस तरह परमातमादी खेड़ है मूर्घानों पंडित बना दन कराकरके मुर्ख वांग बना दन दन है मेरे उस्ताद ने मेरे गुरू ने मैंनों बद असीस दिती मैंनों श्राप वाले बचन कहे विक्षी जदों साथ संगह जी बर दे करदे वडे वडेरे करदे माता पेता दा दिल दुखदा ए गुरू दा दिल दुखदा ए अपने उस्ताद दिल दुखदा है न उधो साथ संगजी सारी जेडी विद्या पड़ी है न सारी ते आपा पानी फीर लने ये गज किया खोसत नाम सरीवा है इस करके कदी भी गुरुदी अवग्या नी करनी चाहिदी यह कदी भी वड़ें दा दिल नी दुखोना चाहिदा है जो भी साथ संगजी आपकर देयां सारे कीती करें खुविज पाले ने यह जो असी वड़ी वड़ी आ रहा दा दिल दुखोना नी यह इस करके महराज केंदे ने के मुझ क्यों दीनों श्राप उचर के इस तरह मैंनों श्राप वाले बद असीस वाले बचन कीते हना अस्वी परीत जो तैमान ठानी अभी करा मुझ हे बानी तेरे मान वेच तुँ रंचक मातर भी सोचया नहीं अभी तु केड़ी खोटी रीती ते चल रहाया जे एही रीती सारे करण के जे तेनु होन दंडना मिलया तै इस तरह आं दी रीती तोरपेगी बिल्लो के क्यान के ले जी को की लोड है जी गुरूदा सतकार करंदी लोड की है वड्यान दा सतकार करंदी लोड की है इस तरह ते खल नहीं प्रापत होया तोस बरीत जगा संसार दे विछ जेड़े अपने उस्ताद दा सतकार करंदी जिरी तातां ताते तूरा खसतन पाई होन तो इस तरह कर भी तू जा जाके राक्षजां वाली जूनी विच जाना कर करह कु करम तरम भिसराई ते जिदे करके तेरे सारे जिड़े तरम ते कामने न गुद्धी ते हो जा तेरे परदा पैजावेगा चंगे करम तेरे तो होनगी नी सारे जिड़े चंगे करम ते तो होनगी नी जिना मर्जी कोई जोर लावे चंगा ख्याल तेरे दिमाग दे विच नहीं पैदा हो तरांदे सास संग जी श्राप वाले बचन अपने गुरू पास सोन करके मैं पैपी तपयो बहु कांपा मैं अपने मन दे विच बहुत डर गया मेरे मन विच बड़ा कांबा शड़िया है हे सद्गरू, हे उस्ताद जी हे पंडित जी, हे विध्वान, हे महापुर्खो जो मेरे पास व अवग्या हुई है आप जी जी नि मेरे पास व पूल हुई है तांगो फल रा खस्तान दीनो ते आप जी ने ओदा फल जीडाए ऑँ मेनू राक्षिस वाला सरीर जड़ाई अँ मेनू प्रापत होया है गापलो पोकों को दुख पारी तिहोने दा रस्ता भी दसना करो क्योंके सा संगजी वड़े वड़े जड़े उस्ताद ने न आज दे जमाने देवेच चंगा उस्ताद मिलना पामे संगीज दी पढ़ाई पढ़नी होवे पामे दुनियावी पढ़ाई पढ़नी होवे पामे गतका सिखना होवे पामे गुर्बानी दी संथ्या लेनी होवे पामे कथा सिखनी होवे किर्दन सिखना होवे चंगा उस्ताद लबना इस तरह है जिमें कहादे वेच सुई लबनी होवे जिमें कहादे वेच सुई लबनी बड़े उखी है इस तरह चंगा उस्ताद मिलना वी बड़ा उखाए जिरा चंगा उस्ताद होंदा है न मारा उस्ताद जिरी चीज दो साल विच पढ़ावेगा चंगा उस्ताद उनु सासंगज एक मीने दे विच ग्यान देतावेगा गज की आखोसा तनाम स्रीवाई क्योंकि उननों कुंडियां दा पता हुंदा है कई कई सासंगज जी साल उनने एक एक चीज दे लाए हुंदे ने एक एक गरंथ दे लाए हुंदे ने एस सर के चंगा उस्ताद मिनना बड़ा उखा महराज सचे पाशा केहन देने वार वार बींती कर रह कोड़ा राक्शस के इदा जड़ा फल है ओ मैनों प्रापत हुया है राक्शसा वाला सरीर किर्पा तारतो कर उचारी होन किर्पा करो मैनों रस्ता दसना करो एथों शुटकारा के में होवे क्योंकि जड़ा सासंगज जी बुरे समेद विच पाउंदा है हमन पिना जड़ों सासंग जी पैर फड़े कि आया बड़ा रोया ऐसे बचन उचारन किना इस तरह फिर बचन उचारे एक अंकार तरह अबत आरा एक ओ अंकार निरंकार सुरूपतन गुरु नानक देव जी महाराजी जदो संसार देविच अवतार तारण गे तिनके मिले हो इन स्तारा उना दे जदो तेनु दर्शन होन गे जदो उना दे संगत प्रापत होवेगे उदो तेरा शुटकारा हो जावेगा एक ओर मैं तेने को किब जानो इस तरह साथ संग जी फिर कहन लगा कावडा राक्षा सकेंदे हे गुरु जी मैंनो किमे उना दे दर्शन होन के मैं किमे पशानांगा कि एवे गुरु नानक देव जी महाराजी है किस बिदी दे नाल किस तरीके दे नाल मैं उनानो स्यानांगा किरपा करो सोपात बखानो ओ तरीका दसना करो जुगत दसना करो जी दे करके मैं उनानो पशान लवा सुन के मुझे को दर्पन दिनना सुन करके मेरे बेंतीनू मेरे गुरु जी ने जिरे ब्रहम ग्यानी सन तत बेते सन उन्हाने मैंनो एक शीशा देना कीता कहयो के इस तेले भोचीना केंदे है कवडे केंदे है आस जरा दरपन है एक शीशा है इन्नो ले लेना कर तेदे विछ जीदा भी तू मुख वेखेगा जे मनुखा वाला मुख होवेगा ता ओ गुर्णानक देवजी महराजी होनगे ते जे कोई होर जूनियां दा कुत्यां दा बिलियां दा या होर कोई पशू पंची दा जे तू मुख वेखेगा समझ लो कि ओ कोई जूने देवच पढ़कन वाला कोई जीव आत्मा है उसनो गुर्णानक देवजी महराजी ना जानना कर या मैं पर्त बिम्ब सु जांके इस देवच जेडी तू परच्छाई वेखेगा इस शीशे देवच उनमानक मुकदी सेंता को उसनो जे ता मनुखा वाला चेहरा जे तू वेखेगा फिर समझ लेना करी के गुर्णानक देवजी महराजी हना तो जानो एव है अवतारा फिर जान लेना कर कि ए अकाल पर वाही गुरु दे अवतार हना किस्ते तेरो होए उधारा जीदे करके तेरा उधार होवेगा तेरा शुटकारा होवेगा मुक्ती प्रापत होवेगी अनक जनम जे नर जग पाए अने काही जीडे मनुख ने ओ सास संग जी जुनिया देविच पठक पठक करके नाना जो न विखै जो आए नाना अने काही जुनिया देविच पठक देहना दिन के मुख इस दरपन माही मनुख के दी सैं कब नही ओ मनुखा वर गा मुख नहीं दिसेगा अना दा जो भी ओ पिश्ली जुनिय देविच आए हन ओ स्टरांदा अना दा मुख इस दरपन देविच दिसेगा उरते लेकर मुकर सु आवा तो लेकर के ओ जिड़ा दरपन है शीषा है ओ मैं रख लिया सांब करके तब को मैं एथान रहावा तदों तों एस अस्थान ति में रहना कीता है अजवी ओ अस्थान जबलपुर विखे शुशूबित है जिते कोड राक्षेजदा उधार गुर्नानक देवजी महराजी ने कीता सी कहकर आने मन जिकनेरे मैं बहुत जंगलांदे विछ जा जा करके फड़ फड़ करके मनखनो लेंदा यह सारी मनुख लगे जिरे मुखने ना फड़ फड़ करके शीशे दियागे करके मैं वेखना कीता सुकर कुकर खर्खग सेरा इतियाद के सबको मुख हेरा इस तरहां दे सारी जानवरां दे मुख जेडे ने उमें वेखना कीते इस दरपन वेच तुमरा मानक बदन दिसाना तरहे गुर्णानक देवजी महराजी जदो मैं आप यदा चहरा वेख्याना ता मेनू मनुख जड़ा है मुख जड़ा है ओ मेनू दिस्या है जिनके परसे शराप मिटाना जिना दे दरशना करके इस परशना करके जिरा मेरा शराप मिट गया अस बिद हूँ तो मोहे बिरतांता इस तरह एस आसंग जिरा बिरतांत है मेरा होया है अब दीजे आयत पगवंता ये पगवंत सरूप तान गुर्णानक देवजी महराजी होन मैनू आग्या देना करो उन लोक के भी खैसे दाऊं उन मैं परलोक वेच बैखुंट वेच मैं जामांगा गुमरे दर्शन को सुख पाऊं ते आप जिर दर्शनान करके मैनू बड़े सुख दी प्राप्ती होई है सुरता नहां बैकर नमो पदारा ओ तो फिर सासंग जी कोड़े राक्षिस्दा जड़ा सरीर सी ओ दिव्या रूप हो गया देवतियां वाला सुरूप बन गया मर्दाने कोतक सुनिहारा ते ओ सासंग जी सरीर देवतियां वरका हो करके बैकुंट नू चला गया ते सारा जड़ा कोतक है न ओ पाई साब पहिमर्दाना जी ने अपने अखी विख्या बंदान पद अरबिंद करंतू चर्म कमला दे उत्ते तहन गुरु नानक देव जी महराजी दे सासंग जी पहिमर्दाना जी ने मथा टेक्या है तहन तहन प्रभ तहन पनंतू ताहन गुरु नानक ताहन गुरु नानक ताहन गुरु नानक इस तरह वार वार पही मरदाना जी अपने मुखचों उचारदा है सिरी प्राबो इस दर्पन को ली जाए है सुभायमान शुरो मनी ताहन गुरु नानक देव जी महराजी क्यों न आपा इद्दा कर देयां कि एज़रा शीशा यह दरपण जादू गरी है किन्द इन्व आपा लेल नेयां है अधपुत निज़ निकट रखी जाए इन्व बड़ा अस्चर्ज है बड़ा अधपुत है इन्व आपा नाल रखांगे सुन कर पन है गरीब निवाजू सुन करके न गरीब निवाज तांगुर नालक देव जी महराज जी इस दर पन ते क्या है काजू किंदे एस खिलोने दा सड़े की कामा है असी की करना एस खिलोने लो लेकर के एत खिलोना है एत सासंग जी नाटक चेटक किये को काज़ा प्रभ लोगन के आवत लाज़ा ए साड़े काम नहीं गे कि शीशे रखने ए ताँ असी ताँ जड़ा शीशा रखांगे न वो तिनु दस दे हाँ मुकर विचार रूप जेन पासा जिना दे को विचार रूप शीशा है जिना दे को विचार नसत ते असत की सच की है ते चूट की है मुझे डे साथ संग जी निरना कर देन आतम अनातम विवेक जिना दे को आतमा दा ग्यान होंदा है अनातम दा ग्यान होंदा है कि ए आत्मा है ए अनात्म वस्तुआ हान आत्मा मेरा निर्चिद है अगांज है अपांज है अचूज है अचांज है ए जिरा आत्मा सुरूप है जिना दे कोल इस्तरा दे साथ संगजी विचार है ओ ही साथे कोल दरपन है वेख लेना कर इनको आत्म होते पुरकासा इस तरह दी जिड़ी आत्मा दी विचार करन रूपी जिड़ा शीशा है ना हे मर्दानिया इस तरह दा शीशा अपने कोल रखना कर सदा अनंदी करें प्रम पंगा जिजे इस तरह दी विचार करेगा तू ता सदा हमेशा ही तू अनंदी विच रहेगा किसे वी दुख विच नहीं पवेगा ना ही तेरे मन विच सुख दी इच्छा होवेगी ना ही तेरा मन विचे वि विर्त हुएगा ते सारा ही जड़ा परम है न वो तेरा नाश हो जावेगा चोपई पर्तर कोडे केर परसंगा अगे कवी सास संग जी संतोक संग जी परसंग अरंब कर रहे ने महराज केंदे ने के गुरुनानक देव जी महराजी पर्तर जोगी नूप देश बक्ष करके ते कोडे राक्षे दा उधार करके सोन सिरी अंगद प्रेम उमंगा वे सादगुरु सिरी गुरु अंगद देव जी महराजी प्रेम दे नाल उच्छा दे नाल सारी जीडी गुरुनानक देव जी महराजी दी कथा है न ओ भाई साहब भाई बाला जी पासो सुन रहे हाना लगी समाध जुटे जुग नैना पर्थरी दा ते कोडे राक्षच दा प्रसंग सुन करके न गुर अंगा देव जी महराजी दा गुर नानक देव जी महराजी दे चरना दे ना आलत तेहान जुड़ गया एक मेक हो गया इस तरह तेहान जुड़ गया एं समाधी विच अखंड समाधी लग गयी निर्विकल्प समाधी लग गयी तनगुर अंगा देव जी महराजी दे अंगा डूल न उचरत बैना सरीर साहसंग जी हरकत नी करदा सरीर चंचलता ही नी करदा हेल जूल नी करदा अडूल सरीर जीड़ा है ओ साहसंग जी टिक गया है समाधी लगी है जोता बकता हट कर सब ही जीडे शुरते हन सुनन वाले कथा दे गुरा मरदास जी महराजी बबा बुड़ा जी होर जड़े ब्रहम ग्यानी महापुर्श साद संगत सारी जड़ी है ते जड़े बक्तेहन पाईसा पाईबाला जी ओ कथा सुना करके हट गए ने कौड़े राक्षस दी परत्री दी पर गुरु अंगत देव जी महराजी त्यान विछी बैठे रहे लिज लिज थान गए चलो तब ही आप अपने अस्थान ते कथा सुन करके चले गए सारे जड़े जड़ों सासंग जी सताई जाम तो पहाव सासंग जी तकरीबन साड़े के तेन देन जीड़े ने इस तरह बतीत हो गए ने समादे विच ही गुरंगत देव जी महराजी नू ततपना चेतन तातन आई सासंग जी रंचक मातर भी सरीर दे विच चेचनताई नहीं आई है सरीर अडोल पत्थर वर गे जीवे पहाड बैठे होंदे ने इस तरह सासंग जी सरीर जड़ा जड़ हो गया है बिलकुल भी उंगलियां जेड़ियां ने अखाँ जेड़ियां ने सासंग जी एं टिक मगन हो करके बैठे हैं ना खान दी सोद है ना कुझ पीन दी सोद है ते नहीं इशनान दी कोई आसन ते बैठे हैं होयां इन एक दिन बतीत हो गया ता नो गुरंगदेव जी महराजी नो पैकर कोई नसक हैं बुलाई ते जेडे सिख सन लागे रैन वाले ओ डर करके गुरंगा देवजी महराजी ने बुलाँदे नी उठाँदे नी समादी विच्चों बैसे पास पिखेद रिगलाई बैठे ने पास तनगुरंगा देवजी महराजी वल एक टक ला करके सिख जेडे ने विख दे हना ते कुछ समय बाद अनन्दे दाते तनगुरंगा देवजी महराजी दी समादी जेडी है उठान होई है खुली है उठकर मजन कीन मुकंदा मुक्ते दे दाते तनगुरंगा देवजी महराजी ने उठकरके सरीर दी क्रिया किती है श्नान पान कीता है श्नान पान करके ने जी सब ही लंगर आदिक प्रशदा आदिक शक करके कथा समाजी बुलावा तब ही कथा सुनन वाले प्रेमी ते कथा सुनन वाले पहई साहब पहई बाला जिनु गुरु अंगत देव जी महराजी ने अपने कोल सदना किता सुरूता बकता सब चल आए श्रोते जड़े ने कथानो सुनन वाले ते बक्ते कथा बुलन वाले सारे जड़े व्याख्यकार पाई बाला जी दे समेथ सारे चल करके आए हना निजज आसन बैठ सुहाए आप अपने अस्थान ते सासंग जी सार ही बैठ गए हना टिक करके गुदों फिर कथा जिडी है फिर गुरु नानक देवजी महराजी दी चल रही है पही सारे पही बाला जी संदो गोत दे जाटसन ते ओ सासंग जी कथा सुनन वाले ने ते कथा सुनन वाले नेमी ने तन गुरू अंगदेव जी महराजी उनादी सेवा देवेच गुरु अमरदास जी महराजी ने तेज पहंजी दे सुपूतर बाबा बुड़ा जी ती होर साथ संग जी वटे वटे महापुर्ष ब्रहम ग्यानी कथा दे सुनन दे निमीख होए हना स्री बाला संद्रू बाच चोपई राखस को इवकीन उदारा ये गुर अंगत देव जी महराज जी अगे जी में कथा चल रही है किरपा करके सुनना करो कोड राक्षिस नो निहाल करके गुर अंगत गुरू नानक देव जी महराज जी गवने मुकत उदारा सारे अनुसा संग जी मुकते देन वाले दाते गुरू नानक देव जी महराज जी अगेन सासंग जी चल पए हना जिते बड़ा संगना सासंग जी जंगल है निकटना जाके कहठा नगरा ते ओदे नेडे तेडे किते वी कोई सासंग जी नगर नहीं है कोई पेंड नहीं है मांद मांद तैकीन पे आना होड़ी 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 तान गुरु नानक देव जी महराजी तुर रहे हाना तेछेन कहन लगा मरदाना तो समय पाही मरदाना जी कहन लगे ए प्राभो मो को छुदा सतायो जदों में सासंग जी कोई कौतक करना होंदा या तिहाँ गुर्णानक देवजी महराजी पहिं मर्दाना जी नो सासंग जी पोखला दिन्दे संग क्योंके पोखी हिएंग एक एहजी चीज है येडी बंदे नो संसार दे नाल جोड़ दी है गज की आखोसत नाम जी पोखर नहीं लगी फिर सासंग जी बंदा संसार देना नहीं जुड़दा फगत कबीर जी केंदे ने कहो कबीर जिस उदर तिस माया तब छूटे जब साधू पाया केंदे ने जी नो टेड लगा ना उनों माया चिमडी हुई है गज की आखोसत नाम महराज केंदे ने हे गुरुनानक देव जी महराज किन्ना कसमा हो गया किन्ने के दिन बतेत हो गया नहीं आप जीने मेने कुछ शकाया नहीं मेने पोख लगी है केंदे होनता इन्ना आउखा होया इन्ने पउख लगी है के एक पैर भी मैं पट नी सकता इन्ने सरीर वेच ताकत है नी बाल है नहीं केंदे हे गुर्णानक देवजी महराजी सारे पासे बड़ा संगना जंगल है ते के ते नेडे तेडे वे कोई नगर नहीं है कोई पेंड नहीं है सोन बोले बेदी कुल दीपा सोन करके पाही मरदानी जी दी बेंती नू बेदी कुल दे जोत रूप तान गुरु नानक देवजी महराजी कहां लगे तीर तारो है नगर समीपा मर्दाने यां तीरज नो तारना कर लग गई एक नगर है जान ले एस तरह पही मर्दाने जी नो सास संग जी पर चौन दें हो यां गल बात कर दें हो यां गुर नानक देव जी महराजी अगे चल पए गई उलंग सरब उदियाना सारा जड़ जंगल सी ओसा संग जी लंग करके गुर नानक देव जी महराजी एक नगर को ला गए हना तीन कोस ते नगर सुहावा सुझ तिन को ते दूरी ते एक नगर बड़ा सोब रहा से मर्दाने को प्रभू दिखावा मर्दाने नो विखाणा कीता कि वे मर्दानिया वेख आ लागेई पेंड है वेख लेना कर सुंदर उर देखो थल उच्छाँ ते नो विखाणा के बड़े दिन बतीत हो गए हना केंदे इस तरह ना होवे कि मैं इत्छी जा करके मर जामा हो रगे जा करके ए ना होवे कि मैंनो मौत आ जावे सब भी तुमें निरने कर जाना के सारे तरीकें दे नाल में निरना कीता है किन खुदा अब है मिर तु मौरी जग जीवान ते तूटी डोरी बैठ करके कथा सुन रहे हैं ए सासंग जी सालसरा जोहरी दी हवेली है ते थे ही सालसरा जोहरी दा सासंग जी गुर्णानक देव जी महराजी दर्शन देन गे एक लाल एक बड़ा कीमती हीरा पाही मर्दानी जिन्हों दे करके सासंग जी साल सरह जोहरी कुल पे जनगे ओ प्रसंग जीड़ाए कल दिवाने देवीच सरवन आवे करकर योजे होन जो सासंग जी समेदी समापती वीचार कर दिया बेंद प्रकार जी गलतिया हो गिया हना मेर तू हवै पर यो रहक है थाना साब बित मैं निरने कर जाना कीन खुदाए अब है मिर तू मोरी जाग जीवान ते तूटी दोरी वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फते तन तन साथ गुरुज